मरियम, कुंवारी मरियम के पास स्वर्गदूत आता है और स्वर्गदूत आकर उसे संदेश देता है।
मरियम, कुंवारी मरियम के पास स्वर्गदूत आता है और स्वर्गदूत आकर उसे संदेश देता है।
स्वर्गदूत उसे आकर कहता है कि तेरे एक बेटा होगा, पुत्र होगा, और वो परम प्रधान परमेश्वर का पुत्र कहलाएगा, वो महान होगा।
स्वर्गदूत उसे आकर कहता है कि तेरे एक बेटा होगा, पुत्र होगा, और वो परम प्रधान परमेश्वर का पुत्र कहलाएगा, वो महान होगा।
और एक अध्याय चौंतीस वचन में लूका के इंजील मरियम कहती है, ये कैसे होगा, ये कैसे होगा, ये कैसे होगा, असंभव है, ये हो ही नहीं सकता, ऐसा कभी हुआ ही नहीं, ना ही ऐसा कभी होगा, ऐसा हो ही नहीं सकता, ऐसा हो ही नहीं सकता, ऐसा हो ही नहीं सकता, ऐसे कैसे हो सकता है?
और एक चौंतीस वचन में लूका के इंजील मरियम कहती है, ये कैसे होगा, ये कैसे होगा, ये कैसे होगा, असंभव है, ये हो ही नहीं सकता, ऐसा कभी हुआ ही नहीं, ना ही ऐसा कभी होगा, ऐसा हो ही नहीं सकता, ऐसा हो ही नहीं सकता, ऐसा हो ही नहीं सकता, ऐसे कैसे हो सकता है?
सो, परमेश्वर उसके जीवन में बहुत बड़ा काम करने वाले थे।
सो परमेश्वर उसके जीवन में बहुत बड़ा काम करने वाले थे।
जैसे जैसे परमेश्वर आपके जीवन में बड़ा चमत्कार करने वाले हैं, जैसे परमेश्वर आपके जीवन में बड़ा चमत्कार करने वाले हैं, और परमेश्वर कहते हैं तेरे जीवन में एक बड़ा चमत्कार होने वाला है।
जैसे जैसे परमेश्वर आपके जीवन में बड़ा चमत्कार करने वाले हैं, जैसे परमेश्वर आपके जीवन में बड़ा चमत्कार करने वाले हैं, और परमेश्वर कहते हैं तेरे जीवन में एक बड़ा चमत्कार होने वाला है।
और बहुत से लोग ऐसे हैं जो मरियम की तरह कहते हैं, ये कैसे होगा, नहीं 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 नहीं, ये नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता।
और बहुत से लोग ऐसे हैं जो मरियम की तरह कहते हैं, ये कैसे होगा, नहीं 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 नहीं, ये नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता।
परमेश्वर कहते हैं मैं तेरा कर्जा, बड़ा कर्जा उतारने वाला हूं।
परमेश्वर कहते हैं मैं तेरा कर्जा, बड़ा कर्जा उतारने वाला हूं।
और मरियम लूका एक अध्याय चौंतीस वचन की तरह आप लोग कहते हैं यह कैसे होगा, ना ना ये नहीं, ऐसा नहीं हो सकता।
और मरियम लूका एक आप लोग कहते हैं ये कैसे होगा, ये नहीं, ऐसा नहीं हो सकता।
परमेश्वर कहते हैं इस कोर्ट के केस में मैं तुझे विजय देने वाला हूं, इस कोर्ट के केस में मैं तुझे विजय देने वाला हूं।
परमेश्वर कहते हैं इस कोर्ट के केस में मैं तुझे विजय देने वाला हूं, इस कोर्ट के केस में मैं तुझे विजय देने वाला हूं।
आप कहते नहीं नहीं नहीं, यह तो सारा मेरे खिलाफ है, यह कैसे होगा, यह कैसे होगा।
आप कहते नहीं नहीं नहीं, ये तो सारा मेरे खिलाफ है, कैसे होगा, ये कैसे होगा?
मरियम यह भूल गई कि स्वर्गदूत ने कहा है तेरे एक पुत्र होगा और वो महान होगा।
मरियम ये भूल गई कि स्वर्गदूत ने कहा है तेरे एक पुत्र होगा, महान होगा।
वो भूल गई कि वो महान कह रहा है, वो भूल गई इस बात को उस समय कि वो पर, परमेश्वर का पुत्र कहलाएगा।
वो भूल गई महान कह रहा है, वो भूल गई इस बात को उस समय वो पर परमेश्वर का पुत्र कहलाएगा।
वो सोचने लगी कि मैं किसी मनुष्य को नहीं जानती तो यह कैसे होगा, मेरा पति तो नहीं, मेरी अभी शादी नहीं हुई, इसलिए बच्चा कैसे पैदा हो सकता है, यह हो ही नहीं सकता।
वो सोचने लगी कि मैं किसी मनुष्य को नहीं जानती, तो ये कैसे होगा, मेरा पति तो नहीं, मेरी अभी शादी नहीं हुई, इसलिए बच्चा कैसे पैदा हो सकता है, ये हो ही नहीं सकता।
स्वर्गदूत ने कहा कि तेरे एक पुत्र होगा।
स्वर्गदूत ने कहा कि तेरे एक पुत्र होगा।
वो कहती नहीं, मैं किसी मनुष्य को नहीं जानती, यह नहीं हो सकता, ना ही मैंने कभी ऐसा सुना है, ना ही कभी हमारे पूर्वजों ने सुना था ऐसा कि एक कुंवारी लड़की के बिना उसके पुरुष के बच्चा पैदा हुआ हो।
वो कहती नहीं, मैं किसी मनुष्य को नहीं जानती, ये नहीं हो सकता, ना ही मैंने कभी ऐसा सुना है, ना ही कभी हमारे पूर्वजों ने सुना था ऐसा कि एक कुंवारी लड़की के बिना उसके पुरुष के बच्चा पैदा हुआ हो।
तब स्वर्गदूत ने एक बात वहां पर कही जो मैं आपसे कहना चाहता हूं।
तब स्वर्गदूत ने एक बात वहां पर कही जो मैं आपसे कहना चाहता हूं, जो आप कहते हो, परमेश्वर आपसे कहते हैं मैं आपका घर, जो आप किराए के मकान में रहते हो, जो आप किराए के मकान में रहते हो, मैं अपना घर आपको देने वाला हूं।
जो आप कहते हो, परमेश्वर आपसे कहते हैं मैं आपका घर, जो आप किराए के मकान में रहते हो, जो आप किराए के मकान पर रहते हो, मैं अपना घर आपको देने वाला हूं। आप कहते हैं यह कैसे होगा?
आप कहते हैं ये कैसे होगा?
एकदम मरियम की तरह कहते हैं यह कैसे होगा, यह कैसे होगा।
एकदम मरियम की तरह कहते हैं ये कैसे होगा, ये कैसे होगा?
अगर परमेश्वर कहते हैं यह बहुत बड़ी बीमारी मैं दूर करने वाला हूं, आप कहते हैं यह कैसे होगा?
अगर परमेश्वर कहते हैं ये बहुत बड़ी बीमारी दूर करने वाला हूं, आप कहते हैं ये कैसे होगा?
परमेश्वर कहते हैं जितनी भी रिपोर्टें हैं, जो एक बड़ी बीमारी आई है, सारी बीमारी मैं खत्म करने वाला हूं।
परमेश्वर कहते हैं जितनी भी रिपोर्टें हैं, जो एक बड़ी बीमारी आई है, सारी बीमारी मैं खत्म करने वाला हूं।
और बहुत से लोग कहते हैं यह कैसे होगा, ना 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 ना, ऐसा नहीं कभी भी होता, ऐसा नहीं कभी हो सकता, यह बड़ी बीमारी नहीं जा सकती, छोटी मोटी बीमारियां जाती हैं।
और बहुत से लोग कहते हैं ये कैसे होगा, ना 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 ना, ऐसा नहीं कभी भी होता, ऐसा नहीं कभी हो सकता, ये बड़ी बीमारी नहीं जा सकती, छोटी मोटी बीमारियां जाती हैं।
और जो बहुत बड़ी समस्या आप पर है, परमेश्वर कहते हैं मैं इस बड़ी समस्या को खत्म करने वाला हूं।
जो बहुत बड़ी समस्या आप पर है, परमेश्वर कहते हैं मैं इस बड़ी समस्या को खत्म करने वाला हूं।
और आप में से कुछ लोग कहते हैं कहते हैं यह कैसे होगा, मरियम की तरह यह कैसे होगा।
और आप में से कुछ लोग कहते हैं कहते हैं कैसे होगा, कैसे होगा, मैं आपको बताता हूं ये कैसे होगा।
मैं आपको बताता हूं यह कैसे होगा। Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
hallelujah, hallelujah, Hallelujah.
यह कैसे होगा आपके जीवन में चमत्कार?
कैसे होगा आपके जीवन में चमत्कार?
मरियम कहती है यह कैसे होगा, यह कैसे होगा, नहीं हो सकता।
मरियम ये कैसे होगा, ये कैसे होगा, नहीं हो सकता।
मरियम कहती है असंभव है, असंभव है, यह नहीं हो सकता।
मरियम कहती है असंभव है, असंभव है, ये नहीं हो सकता।
मरकुस दस अध्याय सत्ताईस वचन में लिखा है, मनुष्यों से तो यह नहीं हो सकता, परंतु परमेश्वर से सब कुछ हो सकता है।
दस अध्याय सत्ताईस वचन में लिखा है, मनुष्यों से तो ये नहीं हो सकता, परमेश्वर से सब कुछ हो सकता है।
हालेलुया।
हालेलुया।
और मरियम कहती है ये कैसे होगा, ये कैसे होगा, ये कैसे होगा।
और मरियम कहती है, ये कैसे होगा, ये कैसे होगा, ये कैसे होगा?
आप लोग भी कहते हैं ये कैसे होगा।
आप लोग भी कहते हैं ये कैसे होगा।
आप में से बहुत कहते हैं ये कैसे होगा।
आप में से बहुत कहते हैं ये कैसे होगा।
आपके जीवन में परमेश्वर चमत्कार करने का मैं आपको संदेश देता हूं।
आपके जीवन में परमेश्वर मैं आपको संदेश देता हूं।
आप सोच रहे होंगे ये कैसे होगा, मैं बताता हूं कि कैसे होगा।
आप सोचते होंगे ये कैसे होगा, मैं बताता हूं कि कैसे होगा।
हालेलुया।
हालेलुया।
और लूका एक अध्याय पैंतीस वचन में स्वर्गदूत कहता है, पवित्र आत्मा तुझ पर उतरेगा और परम प्रधान की सामर्थ तुझ पर छाया करेगी और फिर ऐसे होगा।
और लूका एक पैंतीस वचन में स्वर्गदूत कहता है, पवित्र आत्मा उतरेगा और परम प्रधान की सामर्थ तुझ पर छाया करेगी, फिर ऐसे होगा।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
hallelujah, hallelujah, Hallelujah.
Maryam कहती है कैसे होगा?
मरियम कहती है कैसे होगा?
स्वर्गदूत ने कहा पवित्र आत्मा तुझ पर उतरेगा, परम प्रधान परमेश्वर की सामर्थ तुझ पर छाया करेगी, तब तेरे बेटा होगा।
स्वर्गदूत ने कहा पवित्र आत्मा तुझ पर उतरेगा, परम प्रधान परमेश्वर की सामर्थ तुझ पर छाया करेगी, तब हालेलुया।
हालेलुया। परमेश्वर आपके जीवन में चमत्कार करना चाहते हैं, बड़ी से बड़ी बीमारी को दूर करना चाहते हैं, आपके बिजनेस को आशीष करना चाहते हैं, आपके परिवार को आशीष करना चाहते हैं।
परमेश्वर आपके जीवन में चमत्कार करना चाहते हैं, बड़ी से बड़ी बीमारी को दूर करना चाहते हैं, को आशीष करना चाहते हैं, आपके परिवार को आशीष करना चाहते हैं, जो भी आप चाहते हैं वो सब बड़े बड़े काम आपके लिए करना चाहते हैं, लेकिन आप कहते हैं कैसे होगा?
जो भी आप चाहते हैं वो सब बड़े बड़े काम आपके लिए करना चाहते हैं। लेकिन आप कहते हैं कैसे होगा? आज मैं परमेश्वर का दास होता हुआ परमेश्वर आपसे कहते हैं पवित्र आत्मा तुझ पर उतरेगा।
आज मैं परमेश्वर का दास होता हुआ परमेश्वर आपसे कहते हैं,
हालेलुया। पवित्र आत्मा तुझ पर उतरेगा, परम प्रधान परमेश्वर की सामर्थ तुझ पर छाया करेगी।
उतरेगा, प्रधान परमेश्वर की सामर्थ तुझ पर छाया करेगी, आत्मा तुझ पर उतरेगा, परम प्रधान परमेश्वर छाया तुझ पर, सामर्थ तुझ पर छाया करेगी, इसलिए वो चमत्कार तेरे जीवन में होगा।
पवित्र आत्मा तुझ पर उतरेगा, परम प्रधान परमेश्वर की छाया तुझ पर, सामर्थ तुझ पर छाया करेगी, इसलिए वो चमत्कार तेरे जीवन में होगा। पवित्र आत्मा तुझ पर उतरेगा।
पवित्र आत्मा तुझ पर उतरेगा, समस्या कैसे दूर होगी, ये कैसे होगी?
आप कहते इतनी बड़ी समस्या कैसे दूर होगी, ये कैसे होगा? पवित्र आत्मा तुझ पर उतरेगा और समस्या दूर होगी।
पवित्र आत्मा तुझ पर उतरेगा और समस्या दूर होगी।
जकरिया में लिखा चार अध्याय छह वचन में, ना तो बल से ना तो शक्ति से, मेरे आत्मा के द्वारा होगा, मुझ सेनाओं के यहोवा का यही वचन है।
ना तो बल से ना तो शक्ति से, मेरे आत्मा के द्वारा होगा। सेनाओं के यहोवा का यही वचन है।
ना तो बल से और मनुष्यों से यह नहीं हो सकता है।
तो बल से मनुष्यों से ये नहीं हो सकता है।
हो सकता है आप सोच रहे होंगे ना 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 ऐसा नहीं हो सकता।
ना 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 ऐसा नहीं हो सकता।
मरियम सोचने लगी ना बेटा नहीं हो सकता कभी भी, मेरे हो नहीं सकती क्योंकि मेरी अभी शादी नहीं हुई, ऐसा नहीं हो सकता।
मरियम सोचने लगी बेटा नहीं हो सकता कभी भी, मेरे हो नहीं सकती क्योंकि शादी नहीं हुई, ऐसा नहीं हो
ये कैसे हो सकता है, वो पूछ रही है।
पूछ रही है,
स्वर्गदूत ने कहा पवित्र आत्मा तुझ पर उतरेगा। हालेलुया।
हालेलुया।
आपके जीवन में चमत्कार परमेश्वर करने वाले हैं। अगर आप यह सोच रहे हैं कि यह कैसे होगा, मैं आपसे कहता हूं पवित्र आत्मा तुझ पर उतरेगा।
पर उतरेगा।
आपके जीवन में अगर बीमारियां हैं और परमेश्वर आपकी सारी बीमारियों को खत्म करने वाले हैं और आप कहते हैं यह कैसे होगा, मैं आपको बताता हूं पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा। हालेलुया।
हालेलुया।
अगर आप लोग सफलता को पाना चाह रहे हैं, मैं कहता परमेश्वर आपको सफलता देंगे। आप कहते हैं यह कैसे होगा, पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा।
पर उतरेगा।
आप आप लोग कहते होंगे ओ शैतान ने हमें जकड़ रखा है, कैसे हम छुटकारा पाएंगे? परमेश्वर शैतान के सारे बंधनों को आपके जीवनों से दूर करना चाहते हैं। आप कहते हो ऐसा कैसा होगा, मैं आपको बताता हूं पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, परम प्रधान की सामर्थ तुम पर छाया करेगी।
पर उतरेगा, करेगी,
पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा और परम प्रधान की सामर्थ तुम पर छाया करेगी और जो परमेश्वर चमत्कार करना चाहते हो आपके जीवन में करेंगे।
जीवन में करेंगे,
परमेश्वर आपके जीवन में चमत्कारों को करेंगे, परमेश्वर आपके जीवनों में चमत्कार करेंगे। आप सोचते हैं ऐसे कैसा होगा, कैसे हम अदालत से जीत पाएंगे, कैसे बीमारियों से छुटकारा पाएंगे, कैसे हमारे श्राप टूटेंगे। ओ परम प्रधान परमेश्वर की सामर्थ तुम पर छाया करेगी।
करेगी, पर उतरेगा,
पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा। आप कहते हैं मैं कैसे नशा छोड़ पाऊंगा, ऐसे कैसे होगा मेरे जीवन में चमत्कार कि मैं नशे छोड़ दूंगा, ऐसे कैसे होगा मेरे जीवन में चमत्कार कि मैं पाप छोड़ दूंगा। आज मैं कहता हूं परमेश्वर का दास होता हुआ कि पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा और आप सारे पापों को छोड़ेंगे।
उतरेगा,
पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा और आप नशे से घृणा करने लग जाएंगे।
करने लग जाएंगे।
आप सोच रहे हैं मैं तो गरीब घर का हूं, मैं तो बहुत गरीब हूं, मैं कम पढ़ा लिखा हूं, कैसे मैं सफलता को पाऊंगा? मैं आपको उत्तर देता हूं पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, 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 पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा।
पर उतरेगा,
रब सखर रब रसखर रब। और जो परमेश्वर ने आपके जीवन में चमत्कार करने के लिए कहा है वो चमत्कार आपके जीवन में होगा।
जीवन में होगा,
जो चमत्कार करने के लिए परमेश्वर ने कहा वो आपके जीवन में होगा।
जीवन में होगा।
जो चमत्कार परमेश्वर ने आपके जीवन में करने के लिए बोल दिया है वो चमत्कार होगा। आपकी बड़ी बड़ी बीमारियां निकलेंगी, सारे शैतान के बंधन टूटेंगे, जादू बीज की ताकतें, हर एक बीमारी के बंधन टूटेंगे। प्रभु यीशु आपके घर पर आशीष देंगे, आपके परिवार में शांति देंगे, बड़े बड़े तूफान थम जाएंगे, बड़े बड़े पहाड़ मैदान हो जाएंगे। आप कहेंगे ये कैसे होगा?
मैं आपसे कहता हूं, पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा और परम प्रधान की सामर्थ तुझ पर छाया करेगी। पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, परम प्रधान की सामर्थ तुम पर छाया करेगी। पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा। रब रसख बरसख और रब रिबी सिखी रिबी सख, पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा। ओ रसख, जो लोग पवित्र आत्मा को पाना चाहते हैं अपने हाथों को ऊपर उठाइए। पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, परमेश्वर की सामर्थ तुझ पर छाया करेगी। पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, आत्मा तुम पर उतरेगा, पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा। परम प्रधान की सामर्थ तुम पर छाया करेगी। पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, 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 पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा। परम प्रधान की सामर्थ तुम पर छाया करेगी। रब रस खब रस खब रब रिसिखी फिरी सिखी र। पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा और परम प्रधान की सामर्थ तुम पर छाया करेगी। पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, उसे ग्रहण करे, उसे स्वीकार करें, अंगीकार करें। पवित्र आत्मा को ग्रहण करें, पवित्र आत्मा को ग्रहण करें। आपकी बीमारियां निकल रही हैं, बंधन टूट रहे हैं, इसी वक्त बंधन टूट रहे हैं, इसी वक्त बंधन टूट रहे हैं। और रस खबर रस खबर रस खबर
पाकेरू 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 पाकेरू
पाकेरू पाकेरू
पाकेरू पाकेरू।
आप कहते होंगे ये कैसे होगा? पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, चमत्कार होगा, पवित्र आत्मा उतरेगा, परम प्रधान की सामर्थ तुम पर छाया करेगी। रब रस खबर रस
पाकेरू
र र पर यस खबर सकल रिब रस खबर सकर
पाकेरू
पाकेरू पाकेरू पाकेरू पाकेरू पाकेरू
पाकेरू पाकेरू पाकेरू
पाकेरू पाकेरू
पाकेरू पाकेरू आ पाकेरू
आ पाकेरू आ पाकेरू आ पाक
पाक रूह,
आ पाक रूह, आ पाक।
पाक रूह,
आप कहते हैं ये इतनी बड़ी बीमारी कैसे निकलेगी? मैं आपसे कहता हूं पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा और चमत्कार होगा। पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा और चमत्कार होगा।
पाक
आपकी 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 सारी गांठें, आपकी सारी गांठें, रसौलियां, ट्यूमर पर यीशु के नाम से निकल रहे हैं।
पाक
आपकी सारी गांठें, रसौलियां, ट्यूमर प्रभु यीशु के नाम से निकल रहे हैं। पथरियां प्रभु यीशु के नाम से निकल रही हैं। आपके किसी के भी कोई गांठें हैं, प्रभु यीशु के नाम से गांठें निकले, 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 प्रभु यीशु के नाम से पथरियां निकले, प्रभु यीशु के नाम से लीवर की बीमारियां चंगी हो जाएं, लीवर की बीमारियां चंगी हो जाएं, प्रभु यीशु के नाम से लीवर की बीमारियां चंगी हो जाएं, प्रभु यीशु के नाम से लीवर की बीमारियां चंगी हो जाएं, प्रभु यीशु के नाम से लीवर की बीमारियां चंगी हो जाएं, प्रभु यीशु के नाम से फेफड़ों की बीमारियां, चेस्ट प्रॉब्लम दूर हो जाएं, प्रभु यीशु के नाम से सांस लेना सही हो जाए, सांस सांस की बीमारी दूर हो जाए प्रभु यीशु के नाम से, प्रभु यीशु के नाम से सांस की बीमारी का अगर किसी में है वो दूर हो, बी पी की बीमारियां दूर हो जाएं प्रभु यीशु के नाम से, बी पी का बढ़ना घटना नॉर्मल हो जाए प्रभु यीशु के नाम से, शुगर नॉर्मल हो जाए, शुगर की बीमारियां निकले प्रभु यीशु के नाम से, शुगर की बीमारियां निकले। और जब कैसे होगा? जब पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा। जो चल नहीं सकते अभी चले, जो उठ नहीं सकते अभी उठे, जो चल नहीं सकते प्रभु यीशु के नाम से उठे, जो चल नहीं सकते, जो देख नहीं सकते प्रभु यीशु के नाम से देखे, जो बोल नहीं सकते अभी बोलने प्रभु यीशु के नाम से, जो सुन नहीं सकते अभी सुने। ये सारी बीमारियां निकलेंगी। आप सोचेंगे ये कैसे निकलेंगी? मैं आपसे कहता हूं जब पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, मनुष्यों से तो यह हो नहीं सकता, परमेश्वर से सबको कुछ हो सकता है। अगर आप में से कोई चल नहीं सकता वो चले, प्रभु यीशु के नाम से चले। प्रभु यीशु के नाम से अगर आपको दिखाई नहीं देखा आप देखने लगे, प्रभु यीशु के नाम से सुनने लगे, प्रभु यीशु के नाम से बोलने लगे। और यह कैसे होगा? जब पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा।
ओ रस रस रस, इनका बिजनेस बढ़िया चले, इन्हें जॉब मिल जाए, इनके परिवार के बंधन टूटे, कोई भी परिवार में बंधन है शैतान का वो टूटे, सारे शराब खत्म हो प्रभु यीशु के नाम से, सारे शराब खत्म हो जाए प्रभु यीशु के नाम से। और रासा इनकी खेती पर आशीष हो, इनके पशुओं पर आशीष हो, इनकी संतान पर आशीष हो, इनकी रसोई पर आशीष हो प्रभु यीशु के नाम से। जब ब्लेस हो, आशीष हो, आशीष हो, आशीष हो, आशीष हो। जिनके संतान है उन्हें संतान मिले, जिनके बेटियां हैं उन्हें बेटा मिले प्रभु यीशु के नाम से। और यह कैसे होगा? पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा। आज मैं आपसे कहता हूं, पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा और यह सब होगा। पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा और रब रसक। और जो लोग पवित्र आत्मा को पाना चाहते हैं, पवित्र आत्मा को पाइए। पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, परम प्रधान की सामर्थ तुम पर छाया करेगी और चमत्कार होगा। पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा, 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 पवित्र आत्मा तुम पर उतरेगा।
पाक रू ओ बरकत यीशु बरकत।
अन्य भाषा बोलना शुरू करें, आप भी अन्य भाषा बोलना शुरू करें, अन्य भाषा बोलना शुरू करें, अन्य भाषा बोलना शुरू करें। प्रभु तुम्हें अन्य भाषा का वरदान देते हैं, प्रभु यीशु मसीह पवित्र आत्मा का वरदान देते हैं। तुम पर पवित्र आत्मा उतर रहा है, तुम पर पवित्र आत्मा उतर रहा है। रब रसख बरसख बन सख रिबिरी सिखिरी बिशिखर सख पवित्र आत्मा में भर जाए। रब रसख रब लस आ पाकेरू आ पाकेरू आ पाकेरू आ पाकेरू
पाक रू पाक रू आ पाक रू
पाकेरू आ पाकेरू आ पाकेरू आ पाकेरू।
आ
सिर्फ दो चार मिनट और सब लोग पवित्र आत्मा में भरकर पवित्र आत्मा पर उतरेगा।
पाक रू आ पाक रू आ
परम प्रधान की सामर्थ तुम पर छाया करेगी। आ पाकेरू आ पाकेरू आ पाकेरू आ पाकेरू आ पाकेरू आ पाकेरू।
पाक रू आ पाक रू आ पाक रू। रूहे पाक नाले अच पर जावा यीशु जी मैनू मसा करो।
यीशु जी और रसों को बोल, रसों को बोलो,
रूहे पाक नाले अच पर जावा यीशु जी मैनू मसा करो।
रूहे पाक नाल अज भर जावां।
रूहे पाक नाले अच पर जावा यीशु जी मैनू मसा करो। पाक रू पाक रू पाक रू पाक रू।
पाकेरू रब रसों को पाकेरू।
Hallelujah, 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 hallelujah. अपने हाथों को उठाकर कहेंगे hallelujah, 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 hallelujah. मेरे परमेश्वर जी, कोई भी महामारी इनके विरोध में ना हो, कोई भी महामारी इनके विरोध में ना हो, कोई भी महामारी इनके विरोध में ना हो, कोरोना वायरस की बीमारी इनके विरोध में ना हो। प्रभु यीशु मसीह, ये आपके लोग हैं, ये आपके लहू से ढके हुए हैं, इन्हें अपने लहू से ढक लीजिए, इन्हें अपने लहू से ढक लीजिए, इन्हें अपने लहू से ढक लीजिए, इन्हें अपने लहू से ढक लीजिए प्रभु जी, ताकि कोरोना वायरस इनके विरोध में ना उठ सके, ताकि वो बीमारी इनके विरोध में ना खड़ी हो सके। मेरे परमेश्वर जी, इस संसार को बचाएं, विश्व को बचाएं, हमारे देश को बचाएं, हमारे राजस्थान को बचाएं मेरे परमेश्वर जी। खास करके जो आपके नाम के लोग हैं उन पर इस बीमारी का कोई भी असर ना हो, ये बीमारी फैल ना सके हमारे देश में, ये बीमारी फैल ना सके, बढ़ ना सके दुनिया में। प्रभु जी, सारी दुनिया के लोग आपके हैं, उन सब की रक्षा करें मेरे प्रभु यीशु मसीह जी। मेरे परमेश्वर जी, खास करके मैं प्रार्थना करता हूं प्रभु जी, जो चर्च के लोग हैं, जो आपके नाम के लोग हैं, जो आपसे छुटकारे को मांगते हैं, जैसे भजन संहिता इक्यानवे अध्याय में लिखा है, जो परम प्रधान के छाए हुए स्थान में बैठा रहे वो सर्वशक्तिमान की ओर से ठिकाना पाएगा। और परमेश्वर जी, आपका पवित्र वचन कहता है कि कोई मरी तेरे डेरे के पास ना आएगी, कोई महामारी तुझे ना मारेगी। हजारों हजार चाहे गिर जाएं, लेकिन वो मरी, वो महारोग तेरे विरोध में ना आएगा। ना तो दिन को ना रात को कोई भी हानि होगी। जैसे इज़राइलियों को परमेश्वर जी आपने बचाया जब वो मिस्र में थे और एक बड़ी महामारी आई कि सारे पहलोठे बेटे मारे गए और सब कुछ जो पहलोठा था वो मारा गया, लेकिन प्रभु परमेश्वर जी आपके वाचा के लहू से वो लोग जो आपके नाम से आपके नाम के थे, वो लोग जिन्होंने लहू को लगाया हुआ था वो लोग बचाए गए और वो बड़ी महामारी उनके घर में ना प्रवेश कर सकी। ऐसे ही आज जो ये महामारी फैली है प्रभु जी, आपका यहाँ लहू लगा है, वहां पर उसका कोई अधिकार नहीं है। जो लोग परमेश्वर आपके अधीन हैं, जो लोग आपको अपना उद्धारकर्ता ग्रहण किए हुए हैं, जो आपको अपने लहू में, अपने आप को आपके लहू में ढके हुए हैं, मेरे परमेश्वर जी कोई भी अंधकार की ताकत, कोरोना वायरस की ताकत उनके विरोध में ना हो मेरे परमेश्वर जी।
विरोध में ना हो।
इसलिए अपना हाथ बढ़ाएं और इन लोगों को छुएं और चंगा करें। अपना हाथ बढ़ाएं और इन्हें चंगाई दें। अपना हाथ बढ़ाएं और इन्हें चंगाई दें। मेरे परमेश्वर जी इनकी रक्षा करें, इनकी रक्षा करें। कोई विपत्ति इनके डेरे के विरुद्ध ना हो मेरे परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह जी। जैसे मिस्रियों के ऊपर आपने कहा, मिस्रियों के ऊपर जितनी भी विपत्तियां हैं उनमें से कोई भी तेरे ऊपर विपत्ति नहीं आएगी। मेरे परमेश्वर प्रभु यीशु के नाम से इनके ऊपर कोई भी विपत्ति ना आए, कोई दुख इनके डेरे के निकट ना आए। मेरे परमेश्वर कोई दुख इनके निवास स्थान में, इनके घरों के निकट ना आए। मेरे परमेश्वर जी इन्हें संभालें, इन्हें संभालें, इनकी रक्षा करें, इनके चारों ओर बाड़ा बांध के रखें मेरे परमेश्वर जी। ओ रिबाना साखा बरो सुख बोरो सुख। मेरे जीवित परमेश्वर, आप वैद्यों के वैद्य हैं, आप डॉक्टरों के डॉक्टर हैं, आप सब कुछ कर सकते हैं। हम सब आपसे दुआ मांगते हैं मेरे परमेश्वर जी कि यह दुनिया से ये वायरस खत्म हो जाए और चंगाई आ जाए लोगों के जीवनों में। मेरे परमेश्वर प्रभु जी किसी की भी हानि ना हो, किसी की भी मृत्यु ना हो। मेरे परमेश्वर जी दया करें मेरे परमेश्वर, दया करें मेरे परमेश्वर, दया करें प्रभु यीशु मसीह जी। ओ रे बना सखर सोबोन मो सखर बे, ओ रे बना सखर बा सखो बोरो बो से के बे रे बे। इनकी प्रार्थना को ग्रहण करें स्वर्गीय पिता, इनकी प्रार्थना को ग्रहण करें स्वर्गीय पिता प्रभु यीशु के नाम से इनकी प्रार्थना को ग्रहण करें। जो कुछ भी आपसे चाहते हैं प्रभु यीशु के नाम से वो ग्रहण हो, वो प्रार्थना प्रभु यीशु के नाम से ग्रहण हो। जो कुछ ये मांगते हैं प्रभु यीशु के नाम से इनकी प्रार्थना ग्रहण हो। रो बोरो सुख बोरो सुख बरस खल रो बोनोमो ओ रबरा सख बरा सख लबरी बिशिदरा सख बोरोनमो। धन्यवाद प्रभु जी, धन्यवाद जीवित परमेश्वर, धन्यवाद प्रभु जी, धन्यवाद मेरे परमेश्वर जी। पांव से लेकर सिर तक ने छू लीजिए, पांव से लेकर सिर तक ने छू लीजिए, पांव से लेकर सिर तक ने छू लीजिए, पांव से लेकर सिर तक ने छू लीजिए। प्रभु यीशु मसीह जी आपके नाम से चंगाई को अंढेलते हैं, सारी बीमारियां नाश हो प्रभु यीशु के नाम से, ये लोग आशीषित हों, ये लोग चंगाई पाएं, ये लोग छुटकारा पाएं, आग की सामर्थ को पाएं, आग के अभिषेक को पाएं, इनके जीवन में आ जाइए। रो बरो सुख हो, इनके अपराध क्षमा हो, इनके अपराध क्षमा हो, इनके पाप क्षमा हो। रो बरो सखर प्रभु यीशु के लहू से, रो बनो सुख बरो सखा प्रभु यीशु मसीह से अपना हाथ बढ़ाएं और इन्हें ब्लेस करें, अपना हाथ बढ़ाएं और इन्हें ब्लेस करें, अपना हाथ बढ़ाएं और इन्हें आशीष करें, अपना हाथ बढ़ाएं और इन्हें आशीष करें, अपना हाथ बढ़ाएं और इन्हें आशीष करें। रो बरो सुख बरो सिखी बीरी बिसिक नमा।